नमस्कार हमारे प्रिय किसान भाइयों, स्वागत है एक बार आप सभी का FARMING NISHAD चैनल में। आज बात करेंगे परवल में जो पीला रोग लगता है उसे कैसे कंट्रोल करें। बरसात के समय में यह रोग परवल के फसल में अधिक मात्रा में लगता है। इस रोग को हम इसका नाम डिस्को भी कहा जाता है और इस रोग में जब लगता है तो हमारे परवल की जो फल है वो पीले हो जाते हैं या पीला कर देता है। इस रोग के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कैसे लगता है। बरसात के समय या सीजन में जब बहुत अधिक बारिश होती है तो हमारे परवल के खेती में पानी भर जाता है और जो फल होता है वो पानी से डूब जाता है, तब परवल में डिस्को रोग लग जाता है और उस खास करके परवल पीले भी हो जाते हैं। किसान भाइयों, तो किसान भाइयों अब बात आती है कि इसे कैसे कंट्रोल करें या कैसे रोकें। परवल में जो डिस्को रोग होता है उसके उपचार क्या होते हैं और इसका नियंत्रण, इससे कैसे बचें। तो आपको खेती में जो पानी भर जाता है उसे निकाल देना है और दूसरे नंबर खेत में बरसात या का पानी भर जाने पर खेत में ना चलें। और तीसरा नंबर है सॉफ्ट फंगिसाइड नाम का एक दवा आती है फसल के लिए, उसको आप प्रत्येक हफ्ते स्प्रे देना पड़ेगा और इसकी मात्रा लगभग आपको एक बीघे में अगर परवल में करते हैं तो आपको 50 ml का प्रयोग करें और इसके साथ में 3 पाउडर आते हैं, इसमें आधा आधा प्रयोग करें। एक बीघे में करीब 2 टंकी स्प्रे तैयार करना चाहिए और 16 लीटर मिनट वाली टंकी से स्प्रे करना चाहिए। तो किसान भाइयों, आपको यह बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी, ये फंगिसाइड आपको दिख रही होगी और इसके बारे में पूरा डिटेल्स में मैंने बता दिया है कि कितना कितना प्रयोग करना है। जो किसान भाई नहीं जान पा रहे हैं वो हमारे चैनल पर और भी वीडियो बनी है या चाहे तो आप देख सकते हैं और अच्छी जानकारी ले सकते हैं। तो किसान भाइयों से यही उम्मीद करता हूं कि ये डिस्को रोग है, इसके बारे में मैंने पूरा वीडियो में डिटेल्स में बताया हूं और चाहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप इसी प्रकार की वीडियो देखना पसंद करते हैं।